नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 15 फरवरी, दिन गुरुवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से 10वीं बिहार बोर्ड की परीक्षा शुरू। केंद्र पर जाने से पहले परीक्षार्थी इन बातों का रखें ख्याल। बिहार में लोगों को निर्बाध बिजली की सुविधा देने के लिए चल रही है तैयारी। बिहार में दर्जन भर सड़क प्रोजेक्ट पर चल रहा काम। ब्लू आधार कार्ड और सामान्य आधार कार्ड में क्या है अंतर? पेटीएम पेमेंट्स बैंक को मिला एक और झटका। इंग्लैंड और भारत के पांच मैचों की सीरीज का तीसरा मुकाबला आज राजकोट में होगा शुरू। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SSC ने भर्ती के लिए अधिसूचना की जारी। Staff Selection Commission यानी कि SSC द्वारा भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की गई है। यह भर्ती सीएपीएफ में एसआई पदों पर की जाएंगी। आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 14 मार्च 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के लिए जरूरी है कि उन्होंने किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक उत्तीर्ण किया हो, साथ ही ड्राइविंग लाइसेंस भी मौजूद हो। साथ ही उनकी उम्र सीमा, न्यूनतम उम्र सीमा 20 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 25 वर्ष होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को इसमें छूट दिए जाएंगे। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए एक बार इसकी अधिसूचना को जरूर देख लें। आज से 10वीं बिहार बोर्ड की परीक्षा शुरू। केंद्र पर जाने से पहले परीक्षार्थी इन बातों का रखे ख्याल। आज से Bihar Board 10वीं की परीक्षा शुरू होने वाली है। Bihar Board 10वीं की परीक्षा को लेकर प्रदेश के अड़तीस जिलों में कुल पंद्रह सौ पचासी केंद्र बनाए गए हैं। इस बार 10वीं बोर्ड की परीक्षा में सोलह लाख चौरानवे हजार और सात सौ इक्यासी परीक्षार्थी शामिल हो रहे हैं। परीक्षा दो पालियों में आयोजित होगी। पहली पाली सुबह साढ़े नौ बजे और दूसरी पाली दोपहर के समय दो बजे है। जिन बच्चों को परीक्षा जिस भी पाली में है वे परीक्षा केंद्र पर समय से आधे घंटे पहले पहुंच जाए, नहीं, नहीं तो परीक्षा केंद्र के अंदर प्रवेश नहीं मिलेगा। परीक्षा केंद्र पर जाने से पहले अपने पास एडमिट कार्ड, पहचान पत्र के रूप में आधार कार्ड, पेन, पेंसिल और स्केल आदि जरूर रख लें। परीक्षा पूरी सख्ती के साथ ली जा रही है, इसलिए चीट पुर्जे और अन्य कदाचार से खुद को दूर रखें। साथ ही ध्यान रखें कि परीक्षा में जूता मोजा पहनकर जाने पर मनाही है। साथ ही इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को ले जाने पर भी प्रतिबंध है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे जानकी वल्लभ शास्त्री के बारे में। इनका जन्म बिहार के गया जिले में मैगरा गांव में हुआ था। ये हिंदी और संस्कृत के कवि, लेखक और आलोचक थे। ये साल 2010 में पद्मश्री से भी सम्मानित हो चुके हैं। इन्हें छायावादोत्तर काल के काफी प्रसिद्ध कवि के रूप में जाना जाता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इन्हें भारत भारती पुरस्कार से भी सम्मानित कर चुकी है। इन्होंने अब तक कई काव्य संग्रह, महाकाव्य, संगीतिका, नाटक, उपन्यास, कहानी संग्रह, ललित निबंध आदि लिखे हैं। बाललता, अंकुर, सिपरा, मेघगीत, गाथा, प्यासी पृथ्वी आदि शामिल हैं।
बिहार के इस घाट पर अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह बनकर हुआ तैयार। फरवरी साल 2022 में गाय घाट स्थित भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के कार्यक्रम में saran के सोनपुर स्थित कल्लू घाट के अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह का शिलान्यास पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय के केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल द्वारा किया गया था। अब यह बंदरगाह बनकर तैयार हो चुका है। दो साल की अवधि में तेरह दशमलव एक सात एकड़ भूखंड पर बिरासी दशमलव चार आठ करोड़ रुपए की लागत से इस बंदरगाह का निर्माण हुआ है, जिसका उद्घाटन आज होने वाला है। इस संबंध में I W A I Patna के निदेशक एल के रजक द्वारा बताया गया है कि प्रतिवर्ष सतहत्तर हजार कंटेनर लोड अनलोड करने की क्षमता वाले इस बंदरगाह से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा मिलेगा, साथ ही रोजगार के भी कई नए द्वार खुल जाएंगे। ब्लू आधार कार्ड और सामान्य आधार कार्ड में क्या है अंतर? क्या आपको ब्लू आधार कार्ड के बारे में जानकारी है? यदि नहीं तो हम आपको बता दें कि आधार कार्ड पाँच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए होता है। इसे आप बाल आधार भी कह सकते हैं। सामान्य आधार कार्ड में बायोमेट्रिक की जरूरत पड़ती है, लेकिन ब्लू आधार कार्ड में इसकी जरूरत नहीं पड़ती। पाँच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बनाए जाने वाले इस आधार कार्ड को आप आसानी से घर बैठे भी बनवा सकते हैं। इसके लिए आपको यू I D I की वेबसाइट पर जाना होगा। इसे बनवाने के लिए आपको बर्थ सर्टिफिकेट की भी जरूरत पड़ेगी। आप चाहे तो बिना ऐसे कागज के भी बनवा सकते हैं। इस, इसके अलावा आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जैसे अन्य डिटेल्स और बच्चे के नाम भरने होंगे। फिर एड्रेस, बर्थ प्लेस आदि भर के इसे सबमिट कर दे। इसे बनवाने के लिए आपसे कोई शुल्क नहीं लिए जाएंगे। सरकारी स्कूलों में नए Smart classes को लेकर शिक्षा विभाग ने जारी किया ये दिशा निर्देश। नए सत्र की शुरुआत के साथ ही प्रदेश के सभी माध्यमिक विद्यालयों में Smart classes शुरू करने की तैयारी है। बता दें कि प्रदेश में 9,460 माध्यमिक विद्यालयों की संख्या है। इनमें से छह हजार सात सौ सतासी माध्यमिक विद्यालयों में Smart classes निर्माण का कार्य अंतिम चरण में चल रहा, तो वहीं दो हजार छह सौ तिहत्तर माध्यमिक स्कूलों में Smart classes संचालित किए जा रहे हैं। इस संबंध में सभी जिलाधिकारियों को अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने भी दिशा निर्देश जारी किया है। शिक्षा विभाग की तरफ से जारी हुए इस दिशा निर्देश के मुताबिक जिन विद्यालयों में स्मार्ट कक्षाओं का निर्माण पूरा हो गया है, उन विद्यालयों के संबंध में मुख्यालय को विस्तृत रिपोर्ट करें। राजभवन में आयोजित भारतीय ज्ञान परंपरा कार्यक्रम पर राज्यपाल ने कही ये बात। बीते ही दिन राजभवन में भारतीय ज्ञान परंपरा विषय पर कार्यक्रम आयोजित हुआ था। इस कार्यक्रम का उद्घाटन राज्यपाल विश्वनाथ आर्लेकर द्वारा किया गया। इस दौरान उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि भारतीय ज्ञान परंपरा को समझने की जरूरत है। भारतीय परंपरा का विस्तार पूरे विश्व में होना चाहिए। इस कार्यक्रम में प्रख्यात शिक्षाविद डॉक्टर चंद्र किरण सलूजा भी मौजूद थे। उन्होंने इस आयोजन के दौरान कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में भारतीय ज्ञान परंपरा का समावेश है। व्यक्ति का समग्र विकास ही शिक्षा का उद्देश्य है। कला, खेल, संगीत की शिक्षा बच्चों के लिए बेहद ही जरूरी है। इन कलाओं को उन्होंने बच्चों के मानसिक विकास के लिए उपयोगी बताया।
पेटीएम पेमेंट्स बैंक को मिला एक और झटका। वित्तीय अनुपालन के तहत इकतीस जनवरी 2024 को केंद्रीय बैंक ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक को बैन करने के निर्देश दिए थे। केंद्रीय बैंक के इस निर्देश के बाद 197 कम्युनिकेशंस की इकाई ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक से विदेशी लेन देन को लेकर विवरण की मांग की है। आपको बता दें कि 197 कम्युनिकेशंस भारत की वित्तीय अपराध से लड़ने वाली एजेंसी देश के सबसे बड़े भुगतान ऑपरेटरों में से एक है। बता दें कि इस संबंध में रॉयटर्स की तरफ से जानकारी सामने आई है। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक नई दिल्ली के एक सरकारी सूत्र ने कहा है कि यह एक प्रारंभिक परीक्षा है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे आमी मंदिर के बारे में। ये मंदिर बिहार के saran जिले में छपरा से सैंतीस किलोमीटर पूर्व दिघवारा के नजदीक स्थित है। आमी में स्थित इस मंदिर में मां अम्बे की प्रतिमा देखने को मिलेगी। मंदिर के आसपास बगीचा और एक कुआं देखने को मिलेगा। कहा जाता है कि इस कुएं में सालों भर पानी रहता है। नवरात्र के दौरान कई श्रद्धालु इस मंदिर में दर्शन के लिए आते हैं। कहा जाता है कि इस मंदिर में चढ़ाया गया जल यहाँ स्थित कुंड में लुप्त हो जाते हैं। यह मंदिर प्रसिद्ध शक्तिपीठ में से एक है। जब पिता दक्ष के यज्ञ में भगवान शिव को न्योता नहीं मिला था, तब माता सती ने खुद को उसी यज्ञ के हवाले कर दिया था, जिसके बाद शिव जब उन्हें यहाँ से ले जा रहे थे तो उनका एक अंग यहाँ पे भी गिरा था। इसलिए लोग इस मंदिर को शक्तिपीठ के नाम से भी जानते हैं। यदि आपको धार्मिक स्थलों पर घूमने का शौक है तो यहाँ आ सकते हैं। आज सक्षमता परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख। बिहार के सभी नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा ली जा रही है। इस परीक्षा के लिए आवेदन करने की आज अंतिम तारीख है। इस संबंध में बोर्ड द्वारा भी नोटिस जारी किए गए हैं। साथ ही बोर्ड ने बताया है कि इस परीक्षा का आयोजन 26 फरवरी से शुरू होगा। परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जा रहा है कि उनका एडमिट कार्ड अब समिति की वेबसाइट W W W dot B S C B सक्षमता डॉट कॉम पर अपलोड किया जा रहा। आप यहां से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि 26 फरवरी से होने वाली यह परीक्षा सात श्रेणी में कुल उनसठ विषयों में आयोजित होगी। परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। शिक्षा विभाग द्वारा लिए जाने वाले इस ऑनलाइन परीक्षा के लिए डेमो टेस्ट प्रैक्टिस की सुविधा भी दी गई है। अभ्यर्थी चाहें तो इस प्रशिक्षण केंद्रों पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा इस एडमिट कार्ड पर प्राधिकृत अधिकारी का हस्ताक्षर जरूरी है। परीक्षा खत्म होने के बाद इसे डीओ ऑफिस में ही जमा करवाना होगा। फ्री का ज्ञान देने वाले भी अब भारत सरकार के इस योजना से जीत सकते हैं लाखों रुपए के इनाम। कई बार हमारे आसपास ऐसे लोग होते हैं जिन्हें आपने फ्री का ज्ञान बांटते देखा होगा। भले ही हम इन लोगों को हल्के में ले लेते हैं, लेकिन केंद्र सरकार अब ऐसे लोगों के लिए एक ऐसी योजना लेकर आई है जिससे वे लाखों के इनाम जीत सकते हैं। दरअसल इस योजना यानी विजन विकसित भारत के तहत आप विकसित भारत के लिए तमाम विषयों को लेकर इनोवेटिव आइडिया साझा कर सकते हैं। इसमें आपके विचार को यदि पसंद किया जाता है तो आप प्रथम आते हैं तो आपको पांच लाख रुपए, द्वितीय आने पर तीन लाख रुपए और तीसरे आने पर दो लाख रुपए दिए जाएंगे। इस योजना के तहत आपको अपने इस विचार को साझा करने के लिए innovative India dot my G O V dot in पर विजिट करना होगा। यहाँ आप खुद को मोबाइल या ईमेल से लॉग इन करेंगे, फिर अपने विचार को भरकर सबमिट कर देंगे। यदि आपका आइडिया सरकारी टीम को अच्छा लगा तो आप घर बैठे ही बताए गए कि इनाम जीत सकेंगे।
आज से शुरू हो रही सीबीएसई दसवीं बारहवीं की परीक्षा, परीक्षार्थी इन बातों का रखे ख्याल। आज से सीबीएसई बोर्ड के दसवीं और बारहवीं की परीक्षा शुरू हो रही है। आज से शुरू होने वाले सीबीएसई दसवीं की यह परीक्षा तेरह मार्च तक होगी, तो वहीं बारहवीं की यह परीक्षा दो अप्रैल तक चलने वाली है। सीबीएसई द्वारा परीक्षा को लेकर जो भी गाइडलाइन जारी किए गए हैं, उन नियमों का पालन करना बेहद ही जरूरी है। परीक्षा देने वाले परीक्षार्थी अपना परीक्षा केंद्र पर हॉल टिकट और आई कार्ड लेकर ही पहुंचे। इस परीक्षा में परीक्षार्थियों के लिए जरूरी है कि वे परीक्षा शुरू होने से 45 मिनट पहले ही केंद्र पर पहुंचे। परीक्षा में टाइप एक डायबिटीज से पीड़ित बच्चों को बोर्ड द्वारा थोड़े बहुत छूट भी दिए गए हैं, जिसके तहत ये बच्चे दवा, फल आदि ले जा सकते हैं। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके वेबसाइट पर जा सकते हैं। बिहार में लोगों को निर्बाध बिजली की सुविधा देने के लिए चल रही है तैयारी। बिहार के संचरण व्यवस्था को दुरुस्त करने की तैयारी चल रही है ताकि लोगों को निर्बाध बिजली की आपूर्ति करवाई जा सके। इस, इस सुधार व्यवस्था के तहत डेढ़ दर्जन और ग्रिड बनाने का निर्णय बिजली कंपनी द्वारा लिया गया है। साथ ही संचरण तार बिछाए जाने की व्यवस्था की जा रही है। इसके अलावा पावर ट्रांसफार्मर को भी बदला जाएगा। बिजली कंपनी द्वारा इन सभी सुधारों को लेकर आठ हजार आठ सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि प्रदेश में फिलहाल एक सौ चौसठ ग्रिड सब स्टेशन है और कंपनी बीस ग्रिड स्टेशन और बनाने वाली है। राजधानी पटना के PMCH में आग लगने से हुआ लाखों का नुकसान। राजधानी पटना में स्थित PMCH के सर्जिकल स्टोर में कल दोपहर के दो बजे के करीब में अचानक से आग लगने की खबर सामने आई थी। हालांकि मामले की जानकारी सामने आते ही मौके पर ही फायर ब्रिगेड की दस गाड़ियां पहुंची और उन्होंने आग पर काबू पा लिया। इस दौरान आग लगने के बाद चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल हो गया था। बता दें कि आग बुझाने के लिए पहुंचे दमकल कर्मी भी काफी परेशान हो गए थे। हालांकि घंटों मशक्कत के बाद आग पर काबू पाने में सभी कामयाब रहे। आग के कारण कई मरीजों को भी परेशानी का सामना करना पड़ा। इस दौरान कई कीमती दवाइयां जलकर राख हो गई थी। लाखों के नुकसान की खबर सामने आई है। ये आग कैसे लगी है, इसे लेकर अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। प्रदेश के कई हिस्सों में आज भी बारिश की संभावना। बिहार के कई हिस्सों में बीते दो दिनों से बारिश देखने को मिली। पटना में तो रात भर बारिश के साथ बिजली की चमक देखने को मिली है। प्रदेश में ये बारिश मौसमी घटकों के संयुक्त प्रभाव से राज्य में पूर्वा और पछुआ हवाओं के मिश्रण और आर्द्रता में वृद्धि से देखने को मिली है। बारिश का यह सितम आज भी देखने को मिल सकता है। हालांकि आज प्रदेश के कई हिस्सों में मौसम शुष्क रहने की संभावना भी जताई गई है। प्रदेश में अधिकतम तापमान चौबीस से छब्बीस डिग्री और न्यूनतम तापमान दस से बारह डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। यूपीएससी ने जारी किया सिविल सेवा भर्ती के लिए अधिसूचना। सिविल परीक्षा 2024 के लिए यूपीएससी द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। बता दें कि इस भर्ती के जरिए देश के इक्कीस सेवाओं में उच्च पद पर अफसरों की भर्ती होती है, जिसमें आईएएस, आईपीएस जैसे पद शामिल हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख पांच मार्च 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट यूपीएससी डॉट जीओवी डॉट इन पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यह भर्ती कुल दस सौ छप्पन पदों के लिए आई है। बीते वर्ष के मुकाबले इस बार उनचास सीट कम है। इस परीक्षा को देने के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता ग्रेजुएट होनी चाहिए।
बिहार में दर्जन भर सड़क प्रोजेक्ट पर चल रहा काम। किसी भी देश या राज्य के लिए आवागमन की सुविधा का होना बेहद ही जरूरी है। इसी कड़ी में सरकार प्रदेश में दर्जन भर सड़क प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। वित्तीय वर्ष 2024-25 में पथ निर्माण विभाग के लिए पाँच हजार सात सौ दो दशमलव आठ एक करोड़ रुपए के बजट का प्रस्ताव सामने आया है। इस राशि से कई सड़कों के निर्माण और कुछ सड़कों के रखरखाव को बेहतर किए जाने की तैयारी है। इसके लिए एक रोड टाइम मेंटेनेंस एप्लीकेशन और मुख्यालय स्थित कंट्रोल एंड कमांड सेंटर भी तैयार किया गया है, ताकि सड़कों में खराबी की real time monitoring mobile app के माध्यम से की जा सके। बता दें कि अब तक बीते एक वर्ष में 115 योजनाओं को पथ निर्माण विभाग के लिए मंजूरी मिली है। आज राजद खेमे से ये दो उम्मीदवार राज्यसभा चुनाव नामांकन के लिए पहुंचेंगे विधानसभा। बीते ही दिन जदयू कोटे से एक और बीजेपी कोटे से दो लोगों का नामांकन राज्यसभा चुनाव के लिए हुआ था। वहीं कांग्रेस के अखिलेश सिंह ने भी अपना नामांकन राज्यसभा के लिए करवाया। हालांकि अब राजद के दो सीटों पर राज्यसभा उम्मीदवार के नाम की भी घोषणा हो चुकी है। दरअसल आरजेडी कोटे से मनोज झा और संजय यादव को राज्यसभा भेजने की तैयारी है। ये दोनों ही नेता आज बिहार विधानसभा अपने नामांकन के लिए पहुंचने वाले हैं। बता दें कि संजय यादव तेजस्वी यादव के सलाहकार के तौर पर हैं। साथ ही ये राजद के सोशल मीडिया हैंडल को भी संभालते हैं। वहीं मनोज झा अपनी बातों को मुखरता और बेबाक तरीके से रखने के लिए जाने जाते हैं। बता दें कि जदयू की तरफ से संजय झा और बीजेपी की तरफ से भीम सिंह और धर्मशीला गुप्ता का नामांकन हुआ है। राजस्थान राज्यसभा से सोनिया गांधी के नामांकन पर सम्राट चौधरी का तंज। उत्तर प्रदेश के रायबरेली लोकसभा से सोनिया गांधी का लंबा राजनीतिक कैरियर रहा है, लेकिन अब सोनिया गांधी का नामांकन राजस्थान से राज्यसभा चुनाव के लिए हुआ है। सोनिया गांधी के लोकसभा छोड़कर राज्यसभा से नामांकन होने पर सम्राट चौधरी की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कहा है कि अभी तो सोनिया गांधी ही गई हैं, कुछ दिनों में राहुल गांधी को भी राज्यसभा जाना पड़ेगा। बता दें कि राजस्थान से राज्यसभा चुनाव के लिए सोनिया गांधी ने बुधवार को जयपुर में नामांकन पत्र दाखिल किया था। यहां से पूर्व प्रधानमंत्री रहे मनमोहन सिंह का कार्यकाल पूरा होने वाला है। बिहार की गरमाई राजनीति के बीच राजद का दो पोस्टर हुआ जारी। बिहार में पोस्टर की राजनीति काफी पुरानी है। बिहार की सभी पार्टियां अपनी बातें जनता तक पोस्टर के जरिए भी पहुंचाती हैं। अब इसी कड़ी में राजद के पोस्टर भी सामने आए हैं। इस पोस्टर में तेजस्वी यादव को जनता का चहीता बताते हुए कहा गया है कि बिहार की मंजूरी है, अब तेजस्वी यादव जरूरी है। वहीं दूसरे पोस्टर में तेजस्वी यादव को अगले मुख्यमंत्री के तौर पर बताया गया है, जहां स्लोगन के रूप में लिखा गया है कि भविष्य मतलब तेजस्वी। इस पोस्टर में तेजस्वी के कामों का बखान भी देखने को मिला है, जहां कहा गया है कि नौकरी, रोजगार, विकास और निवेश को मुद्दा बनाने के लिए धन्यवाद तेजस्वी। बता दें कि महागठबंधन के सत्रह महीने के कार्यकाल में जो भी काम हुए हैं, उस काम का क्रेडिट राजद तेजस्वी को दे रही है। साथ ही जनता के बीच भी राजद की पकड़ मजबूत बनाने के लिए तेजस्वी के इन्हीं कामों को गिनवा रही।
जदयू विधायक को जान से मारने की मिली धमकी। इन दिनों बिहार की राजनीति में घमासान मचा दिखाई दे रहा। अब इसी कड़ी में जदयू विधायक को लेकर खबर सामने आई है। दरअसल फोन के जरिए जदयू विधायक बीमा भारती को जान से मारने की धमकी दी गई है। इस मामले को लेकर पटना के सचिवालय में बीमा भारती ने शिकायत भी दर्ज करवा दी है। साथ ही शिकायत के दौरान उन्होंने यह भी बताया है कि धमकी देने वाला असभ्य शब्दों का इस्तेमाल कर रहा था। ये कॉल उन्हें सरकारी नंबर पर ही रात के समय आए थे। साथ ही कॉल करने वाले ने उनके पति और बेटे को जेल भिजवाने की भी बात कही है। पटना पुलिस ने मामले की शिकायत मिलते ही इसकी जांच शुरू कर दी है। फिलहाल सचिवालय थानाध्यक्ष द्वारा बताया गया है कि जिस नंबर से कॉल आया है वह राजस्थान का है, इसलिए इस मामले में राजस्थान पुलिस से संपर्क किया जा रहा। इंग्लैंड और भारत के बीच पांच मैचों का सीरीज का तीसरा मुकाबला आज राजकोट में होगा शुरू। आज से पांच मैचों की सीरीज का तीसरा मुकाबला इंग्लैंड क्रिकेट टीम और टीम इंडिया के बीच शुरू होने वाला है। अभी तक दोनों ही टीम एक दूसरे को बराबरी पर टक्कर देती आ रही है। जहां पहला टेस्ट इंग्लैंड ने अपने नाम किया तो वहीं दूसरा टेस्ट भारत ने जीता है। तो आज जो टेस्ट होगा वह दोनों ही टीमों के लिए काफी अहम होने वाला है। यह टेस्ट मैच राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन में होने जा रहा। रोहित शर्मा जहां भारतीय टीम की अगुवाई करेंगे तो वहीं इंग्लैंड की कमान बेन स्टोक्स संभालेंगे। बता दें कि इससे पहले टेस्ट मैच का पहला सीरीज हैदराबाद में हुआ था। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में मध्य प्रदेश के भोपाल में केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुई थी। आज के दिन वर्ष 2000 में प्रसिद्ध फिल्म निर्माता निर्देशक बी आर चोपड़ा को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला था। आज के दिन वर्ष 2008 में हिंद महासागर के तटीय देशों के नौसेना प्रमुखों का पहला सम्मेलन नई दिल्ली में संपन्न हुआ था और खगोलविदों ने सौर मंडल की तरह एक और दूसरे सौर मंडल की खोज की थी। साल 2010 में आज के दिन जयपुर घराने की कथक नृत्यांगना प्रेरणा श्रीमाली को 2009 के संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार के लिए चुना गया था। आज के दिन वर्ष 2017 में इसरो ने एक साथ रिकॉर्ड 104 सैटेलाइट लॉन्च करके इतिहास रच दिया था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे केंद्र सरकार द्वारा नौकरी के लिए चलाए जाने वाले इस योजना के बारे में। सोशल मीडिया के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सही हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में एक गवर्नमेंट ज्ञान नाम के यूट्यूब चैनल के एक वीडियो में यह दावा किया जा रहा था कि भारत सरकार द्वारा एक परिवार एक सरकारी नौकरी की योजना चलाई जा रही है। इस योजना के तहत विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू है, लेकिन जब हमने इस योजना की पड़ताल की तो हमने पाया कि ऐसी कोई भी योजना केंद्र सरकार द्वारा नहीं चलाई जा रही। इस वायरल खबर को पीआईबी फैक्ट चेक ने भी अपने आधिकारिक वेबसाइट पर पोस्ट किया था, जहां उसने बताया कि भारत सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है और यह खबर पूरी तरह से फर्जी है।
साइबर ठग के इस मैसेज या कॉल से आप भी फंस सकते हैं जाल में, टीआरएआई ने दी चेतावनी। बीते कुछ दिनों से कई लोग ऐसे हैं जिनके पास सरकारी कर्मचारी के नाम पर कॉल आया। कुछ लोगों को ये फ्रॉड कॉल करके खुद को सरकारी कर्मचारी बता रहे हैं और अपने फोन नंबर पर भेजे गए यूआरएल लिंक की मदद से केवाईसी पूरी करने की, की बात कह रहे हैं। साथ ही यह भी कह रहे हैं कि यदि आप भेजे गए यूआरएल लिंक के से केवाईसी की प्रक्रिया पूरी नहीं करते हैं तो आपका मोबाइल नंबर भी बंद हो सकता है। लेकिन आपको बता दें कि सरकारी कर्मचारी के नाम पर कॉल करने वाले ये साइबर ठग हैं जो लोगों को अपना निशाना बना रहे हैं। इस संबंध में telecom regulatory authority of India यानी ट्राई ने भी चेतावनी दी है। ट्राई द्वारा कहा गया है कि उसके तरफ से ऐसा कोई कॉल या मैसेज नहीं भेजा गया है, इसलिए इस तरह के कॉल और मैसेज पर विश्वास ना करें। साथ ही आपको इस तरह का कोई कॉल या मैसेज आ रहा है तो साइबर क्राइम हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य पर जानकारी दे या cyber crime dot G O V dot in पर जाकर शिकायत दर्ज करवाएं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत SSC जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारत में किसके बीस वर्ष पूरे हुए हैं? ऑप्शन ए है सामुदायिक रेडियो, ऑप्शन बी है शहरी क्षेत्र रेडियो, ऑप्शन सी है राष्ट्रीय स्तर का रेडियो, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सामुदायिक रेडियो। हाल ही में किस देश ने आठ पूर्व भारतीय नौसैनिकों को रिहा किया है? ऑप्शन ए है सऊदी अरब, ऑप्शन बी है कतर, ऑप्शन सी है श्रीलंका, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है कतर। इसरो अध्यक्ष एस सोमनाथ को किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है भारत रत्न, ऑप्शन बी है पद्मश्री, ऑप्शन सी है पद्म विभूषण, ऑप्शन डी है केपीपी नाम्बियार। इसका सही उत्तर है केपीपी नाम्बियार पुरस्कार। बिहार में छात्र परिषद की स्थापना किसके प्रयासों से हुई थी? ऑप्शन ए है doctor Rajendra Prasad, option B है Sachchidananda Sinha, option C Jayaprakash Narayan, option D है पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसका सही उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अठारह सौ पचासी में स्थापना के बाद स्वतंत्रता के कुल कितने अधिवेशन बिहार में हुए? ऑप्शन ए है एक, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है चार।
इसका सही उत्तर है तीन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है गोनर शर्मा, बाबूलाल मरांडी, रविशंकर, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद जाकिर हुसैन, अनवर आलम, मनोज रामनवमी झा, मदन कुमार, दीपक कुमार, दीपक, मोहम्मद जाकिर हुसैन, विकास दास। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में बिजली की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।